तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहते हैं। यहाँ पर बेसिकली एक हम लोगों के पास रॉड है, ये रॉड ऑफ लेंथ एल है और जिसका <coughs> x is equal to A to X is equal to ये जो लेंथ है ये कैपिटल एल, ये यहाँ से यहाँ तक बिखरा हुआ है। ये जो कैपिटल एल है पहला जो एंड है वो x is equal to A पर है और दूसरा एंड ये वाला जो है वो x is equal to obviously A plus L पर ही होगा, ठीक है। Force exerted on a point mass at x is equal to zero, यहाँ पर एक छोटू पॉइंट मास है, this is the point mass small M जो कि x is equal to zero पर है। तो ये भी दिया हुआ है कि रॉड का अगर मास कैपिटल एम है तो रॉड का मास, रॉड के लिए रॉड के मास पर यूनिट लेंथ जो लैम्डा है इसको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, ये दिया हुआ कैपिटल ए प्लस बी का एक्स का स्क्वायर, मतलब mass per unit length variable है, ठीक है। मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं है, तो <coughs> अगर मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं है तो इन दोनों के बीच फोर्स की कैलकुलेशन करनी है। अब देखो यार सिंपल सी बात है, फोर्स निकालना है तो Newton's law of gravitation direct लगेगा या कैलकुलस से फॉर्म में लगेगा, तो लगेगा तो वही लगेगा। तो यहाँ से मैं एक्स डिस्टेंस पे, यहाँ से मैं एक्स डिस्टेंस पे बड़े आराम से आ जाता हूँ और एक छोटा सा पॉइंट मास डिफरेंशियल एलिमेंट ले लेता हूँ जिसकी थिकनेस कुछ डी एक्स है और इसमें जो मास आएगा वो डी एम आएगा। अब ये देखो डायरेक्ट इन दोनों पॉइंट के बीच नहीं लगा सकते ना न्यूटन लॉ, समझ रहे हो? न्यूटन लॉ कब लगता है, पॉइंट मास के बीच लगता है। तो ये जो डी एम है, ये जो डी एम है वो अब पॉइंट मास बन गया और एम, इनके बीच में न्यूटन लॉ अब लगा दूंगा तो स्मॉल फोर्स इज इक्वल टू आ जाएगा कैपिटल जी डी एम और पॉइंट मास एम और इनके बीच का डिस्टेंस एक्स का स्क्वायर। बस सिंपल सी बात है, ये डिफरेंशियल फोर्स है, एक छोटा सा फोर्स है। तो अगर अब तुम देखोगे यहाँ से डीएम की वैल्यू सबसे पहले हम मैं कैलकुलेट करूँगा डीएम की वैल्यू, तो डीएम कितना आ जाएगा, डीएम आ जाएगा मास डीएम, मास कैसा है लीनियर वाइज है, तो mass per unit length multiplied by छोटा लेंथ डीएक्स, ठीक है। और मास पर यूनिट लेंथ की वैल्यू दिया हुआ है capital A plus B X का स्क्वायर और मल्टीप्लाई कर दूं यहाँ D X, this is the D M. अब इस डी एम को उठा के ऊपर रख दो तो डी एफ की जो वैल्यू आ जाएगी वो जी, अ, स्मॉल एम एक्स का स्क्वायर और इसमें तुम रखोगे तो ए प्लस बी एक्स का स्क्वायर और ये मिलेगा डी एक्स। तो फाइनली थोड़ा और अच्छे से अगर मैं लिख लूँ इसको तो जो डी एफ की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी जी एम, जी एम और ब्रैकेट में ए अपन एक्स का स्क्वायर प्लस बी और that is the D X. तो ये बेसिकली क्या है यार, ये क्या है, ये एक स्मॉल फोर्स है, तो हमें तो टोटल फोर्स चाहिए ना, तो इसको मैं प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दूंगा। जब x की वैल्यू जीरो थी तो फोर्स कितना था, x की वैल्यू, x की लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएगी, x की वैल्यू लिमिट जाएगी x is equal to A, X is equal to A तो फोर्स की वैल्यू जीरो थी, तो जब x की वैल्यू आ जाएगी a प्लस एल, उस वक्त जो फोर्स है वो F हो जाएगा। अगर अगर मैं इसको सॉल्व कर लूँगा तो मेरा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं बच्चों। यहाँ से जो है इधर बचेगा F और इधर बचेगा जी एम कॉमन हो जाएगा और ये इंटीग्रेट हो जाएगा। तो ये इंटीग्रेट होके क्या बनेगा भाई, तो ये इंटीग्रेट होके बनेगा a upon minus x, x square plus b का इंटीग्रेशन बी एक्स और लिमिट गया a to a plus L. Limit x zero से नहीं स्टार्ट होगा, ध्यान देना, जीरो से स्टार्ट करोगे तो रॉड जीरो से स्टार्ट हो जाएगा, ये प्लस माइनस। तो अब एफ की वैल्यू अगर मुझे निकालना है तो ये आ जाएगा जी एम और ये यहाँ से ये माइनस ए और ए आ जाएगा a plus L plus B और ए प्लस एल, और यहाँ से तुम देखोगे माइनस साइन लगा देते हैं हम लोग, तो माइनस साइन लगा देते हैं, ए की वैल्यू डालेंगे तो माइनस ए अपान ए और प्लस बी ए ये वाली, और पूरे ब्रैकेट को हम लोग बंद कर देते हैं। तो अगर तुम देखोगे इसको सॉल्व करोगे तो, तो बी ए ने बी ए को यहाँ से काट देगा क्योंकि ये प्लस है माइनस है ये माइनस हो जाएगा, तो जो नेट फोर्स इधर बच जाएगा, जी एम साइड में ले लो कुपचे में, और यहाँ से जो बी एल है वो बी एल भी मैं इधर ले लेता हूँ, और अगर मैं बी एल इधर ले लिया तो देखो बी एल मैं इधर ले लिया तो माइनस इस capital A small A plus capital A इधर बच जाएगा, और ये यहाँ पर देखो ये माइनस माइनस प्लस हो गया, तो minus minus plus capital A upon small A A बच गया। तो फाइनली जब इसको और अच्छे से सॉल्व करोगे तो जी एम और ब्रैकेट के अंदर यहाँ से देखो तुम कैपिटल ए कॉमन ले लो, कैपिटल ए कॉमन लेना, ध्यान देना, यहाँ से कैपिटल ए कॉमन ले लोगे तो इसके अंदर बच जाएगा जो वो वन अपान, हाँ ये one upon A L x is equal to, यहाँ से x is equal to A to, हाँ अगर मैं बात करूँ यहाँ से, हाँ तुम देखोगे तो x is equal to A A one upon A बचा और माइनस कैप ए कॉमन ले लिए one upon A plus capital A बचा यार, ठीक है। तो this is the final solution. I hope कि बहुत आराम से समझाया हूँ और सारे स्टेप इसमें डिस्कस किया हूँ, तो आपका डाउट बेसिकली क्लियर हो गया होगा। प्लस बी एल, यहाँ से प्लस बी एल भी आएगा। तो अब कोई भी डाउट है, फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है प्यारे बच्चों, तो देखो आ, कमेंट में सपोर्ट करो, डिस्कस करो यार। अगर देखो होता क्या है कि आदमी कोई भी काम करता है, अगर उसको सपोर्ट मिलता है, ठीक है, सपोर्ट मिलता है, मोटिवेशन मिलता है, तो वो और ज़्यादा काम करने को, ओ, मतलब और ज़्यादा काम करना चाहता है, और ज़्यादा लोगों का भला होगा। तो यहाँ से फाइनली यही हमारा सोल्यूशन है। चलो देखते हैं कौन सा इसमें से मैच करता है। तो जी एम कॉमन हो गया और प्लस बी एल रहेगा, मतलब ये सही नहीं हो सकता, ये सही नहीं हो सकता, G M is equal to और यहाँ से वन अपान ए और minus one upon A plus, मतलब बी ऑप्शन हम लोग का सही बन जाता है। Thanks for watching this video.